नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि तत्कालीन पर्यावरण मंत्री aaditya thackeray ने कुछ महीने पहले एक लोहे के पुल का उद्घाटन किया था, जो कि अब वो जो लोहे का पुल जो कि शेंद्रीपाड़ा में जो उद्घाटन उसका उद्घाटन किया गया था, अब वो बाढ़ के पानी में बह गई है और इसे हैरान कर देने वाला वीडियो जो है वो सामने आया है। यहाँ की महिलाओं को एक बार फिर से अब लकड़ी के खंभों पर पानी के बर्तन ले जाने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। बता दें आपको कि कुछ महीने पहले नासिक जिले में त्र्यंबकेश्वर इगतपुरी सुरगना क्षेत्र में पानी की किल्लत की भयावह हकीकत सामने आई थी। त्र्यंबकम तालुका के शेंद्रीपाड़ा में महिलाओं को लकड़ी के डंडे पर से पानी ले जाने वाला एक वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हुआ था। यह वीडियो सीधे तत्कालीन पर्यावरण मंत्री aaditya thackeray तक पहुंचा। उन्होंने इस वीडियो को संज्ञान में लेते हुए युवा सेना के कार्यकर्ता को तत्काल मौके पर जाकर लोहे का पुल बनाने का आदेश दिया था। तदनुसार जो है यहाँ एक लोहे का पुल भी बना दिया गया। कुछ दिनों बाद aaditya thackeray स्वयं इस पुल का उद्घाटन करने त्र्यंबकेश्वर तालुक पहुंचे थे। इसी बीच आपको बता दें कि पिछले 10 दिनों में त्र्यंबकम तालुका, इगतपुरी तालुका के साथ नासिक जिले में भारी बारिश हुई है। कई जगह बाढ़ के हालात भी बने हैं और लोहे का पुल उसी बाढ़ के पानी में अब बह गया है। इसीलिए एक बार फिर यहाँ की महिलाओं को प्राणघातक व्यायाम से गुजरना पड़ रहा है। कुछ दिन पहले एबीपी मांझा ने मौके पर जाकर इस पुल की बाढ़ वाली तस्वीर और इसमें डूबते हुए पुल की तस्वीरों को साझा किया था। उसके बाद यह पुल खुद ही अब बह गया है। अब इस पर लकड़ियों के जरिए महिलाएं यात्रा करती नजर आ रही है, जिसकी तस्वीर देखकर आप भी सहम जाएंगे। तत्कालीन पर्यावरण मंत्री aaditya thackeray ने युवा सेना के माध्यम से तास नदी के तट पर इस लोहे के पुल को स्थापित किया था। पुल को 30 फीट से अधिक की ऊंचाई पर स्थापित किया गया था, लेकिन साथ ही स्थानीय लोगों ने प्रशासन और युवा सेना के पदाधिकारियों को यह सूचित किया था कि मानसून के मौसम में पुल पानी के नीचे रहेगा और पुल का उपयोग नहीं किया जा सकेगा, लेकिन उनकी बातों को अनसुना कर दिया गया और अब यह पुल मानसून के दौरान पूरी तरह से बह गया है।
ऐसे में एक बार फिर महिलाओं की किस्मत में जानलेवा रिस्क लेने की नौबत आ गई है। तो मुख्यमंत्री Eknath Shinde द्वारा आज जो है नासिक के Shiv sena को बड़ा झटका देने के बाद aaditya thackeray युवा सेना अध्यक्ष जो है राज्य का विशेष दौरा करना जो है उन्होंने शुरू कर दिया है। आज aaditya thackeray शिव संवाद यात्रा के मौके पर हैं और 22 जुलाई की सुबह मनमाड़ में सभा होने वाली है। सत्कार का आयोजन येवला जो है बैजापुर के मनमाड़ में किया गया है। बता दें कि जिस ब्रिज की बात हो रही है उस ब्रिज को 28 जनवरी 2022 में बनाया गया था और 20 जुलाई 2022 में वो बह गया, यानी महज 6 महीने में ये हाल हुआ है इस ब्रिज का। कुछ महीने पहले ही नासिक जिले के त्र्यंबकेश्वर इगतपुरी के साथ सुरंगना में भी पानी की भारी किल्लत हो गई। वहीं जिले के शेद्रीपाड़ा में एक लड़की के पुल से बाल्टी में पानी ले जाते हुए कुछ महिलाओं का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। इस घटना का संज्ञान लिया गया और युवा सेना के कार्यकर्ता ने तुरंत घटनास्थल का दौरा किया। aaditya thackeray के आदेश अनुसार इस स्थान पर एक लोहे का पुल भी बनाया गया था। कुछ दिनों बाद खुद aaditya thackeray पुल का उद्घाटन करने पहुंचे। युवा सेना की पहल पर बने पुल को जमीन से महज 30 फीट ऊपर लगाया गया, लेकिन स्थानीय लोगों ने उसी वक्त चेतावनी दी थी कि मानसून के दौरान यह पुल बह जाएगा। स्थानीय लोगों ने इसकी जानकारी प्रशासन को उसी समय दी थी, लेकिन उनकी बातों को अनसुना कर दिया गया। चूंकि यह पुल बह गया, इसीलिए पानी ढोने वाली महिलाओं को खतरनाक सफर तय करना पड़ता है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से नासिक जिले में हो रही भारी बारिश के कारण गोदावरी नदी और अन्य नदियों में भी बाढ़ आ गई है और aaditya thackeray द्वारा बनाया गया पुल भी अब बह चुका है। इस वजह से अब महिलाओं को लकड़ी के खंभे पर खतरनाक सफर करना पड़ रहा है, क्योंकि पानी लाने और आने जाने के लिए पुल नहीं है। बता दें, ब्रिज के पानी में बह जाने के बाद BJP नेता इस मामले को लेकर aaditya thackeray पर तंज कस रहे हैं और अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। नितेश राणे ने भी इस मामले को लेकर ट्वीट किया और लिखा कि यह ब्रिज वोटर्स के साथ ईमानदारी का प्रतीक है या फिर धोखाधड़ी का। तो ऐसे में अब इस जो ब्रिज है, इस ब्रिज को लेकर लगातार aaditya thackeray पर निशाना साधा जा रहा है और aaditya thackeray पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। बता दें, जब इस ब्रिज का निर्माण किया गया था उस वक्त aaditya thackeray ने इसकी तस्वीरें साझा की थी और काफी वाहवाही जो है बटोरी थी। उस वक्त सत्ता में aaditya thackeray उनके पिता की सरकार थी, यानी uddhav thackeray की सरकार थी। और ये पहली बार नहीं है जब इस तरीके का कोई काम जो है Maharashtra की maha vikas aghadi सरकार द्वारा किया गया है। कई बार उनके कामों को लेकर उसमें धोखा उसमें धोखाधड़ी, लापरवाही और घोटाले को लेकर सवाल खड़े होते रहे। चाहे Sanjay Raut के द्वारा घोटाला हो, uddhav thackeray का नाम आया हो, उसके बाद आपको बता दें नवाब मलिक का नाम हो, या फिर उस वक्त के गृह मंत्री आपको बताया अनिल देशमुख का नाम हो। कई Maharashtra के maha vikas aghadi सरकार के अंदर बड़े बड़े नेताओं का नाम घोटाले में एक हज़ार करोड़ के, दस हज़ार करोड़ के, सौ हज़ार, सौ करोड़ के घोटालों में जो है नाम आते रहे हैं और कई तो अभी जेल में भी जेल की हवा खा रहे हैं, यानी जेल में बंद है। तो ऐसे में aaditya thackeray को लेकर काफी ज्यादा ट्रोल भी किया जाता है। जिस तरीके से आरे कार शेड को लेकर भी वो प्रदर्शन कर रहे थे हाल ही फिलहाल में, उसे लेकर भी उन्हें काफी ज्यादा ट्रोल किया गया था। जब aaditya thackeray ने बयान देते हुए ये कहा था, आरे कार शेड दरअसल मेट्रो कार शेड है, और उसे लेकर उन्होंने ये कहा था कि कार को दो तीन महीने में जरूरत पड़ती है मेंटेनेंस की और जो है चीजें ठीक करने के लिए हर रात को वो नहीं जाती, यानी उन्होंने मेट्रो के साथ कार को मिक्स कर दिया। और aaditya thackeray ही वो व्यक्ति है जिन्होंने शुरुआत से आरे में मेट्रो कार शेड बनने को लेकर प्रदर्शन किया। इसे लेकर लोग सवाल कर रहे थे कि आखिर इन्हें खुद ही नहीं पता है कि प्रोटेस्ट किस बात को लेकर करना है, लेकिन चूंकि यहाँ पर परिवारवाद की राजनीति है, पहले पिता, उसके बाद उनके बेटे और उसके बाद उनके बेटे को सत्ता में बिठाया जाता है, जिन्हें विषय के बारे में जानकारी तो नहीं है लेकिन वो प्रोटेस्ट करने चले आते हैं। साथ ही इस प्रोटेस्ट में बच्चों को शामिल करने को लेकर भी उन पर मामला जो है किया गया, दर्ज किया गया था। तो aaditya thackeray के साथ ये मिसहैप्स होते रहते हैं। अब ऐसे में एक बार फिर से aaditya thackeray अब लोगों के रडार पर आ गए हैं। जनता इस पर कई सारे सवाल दागती नजर आई। कई लोगों ने लिखा कि ये ब्रिज छह महीने भी कैसे टिक गया, ये भी जांच का विषय है। ये तो जैसे इनकी सरकार नहीं टिक पाई, ये ब्रिज भी नहीं टिक पाया। तो इस तरीके से तरह तरह की बातें जो है अब इस ब्रिज के पानी में बह जाने के साथ साथ जो है शुरू हो गई है। बता दें कि जब ये ब्रिज बनाया गया था तीस फीट ऊपर, तभी स्थानीय लोगों ने कहा था कि जब मानसून का वक्त आएगा तो ये ब्रिज जो है इस बहाव से बह जाएगा। लेकिन उस वक्त युवा सेना के लोगों ने उनकी एक ना सुनी, क्योंकि उस वक्त उन्हें वाहवाही बटोरनी थी कि सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुआ तो Maharashtra की सत्ता में बैठे सबसे युवा नेता ने बहुत ही जल्दी संज्ञान ले लिया और तुरंत कार्रवाई करते हुए उन्होंने ब्रिज भी बना दिया। लेकिन अब वो वाहवाही सत्ता के साथ जाती नजर आई, क्योंकि जैसा उनकी सत्ता Eknath Shinde के बहाव में बह गई, वैसे ही अब aaditya thackeray द्वारा बनाया गया ये लोहे का ब्रिज भी इस बहाव में बहता नजर आया, जिसे लेकर अब तरह-तरह के तंज, तरह-तरह के सवाल खड़े किए जा रहे हैं। ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला जो है बड़े विस्तार से बताया है कि ये पूरा मामला क्या है, किस तरीके से aaditya thackeray द्वारा यह ब्रिज बनाया गया था, कब इसका उद्घाटन किया गया था, किस तरीके से जनवरी में बनाए गए ब्रिज का जुलाई में हाल बेहाल हो गया और ब्रिज जो है पानी में बहता नजर आया। और इस पर अब किस तरीके से BJP के नेताओं की प्रतिक्रिया देखने के लिए मिल रही है, इसके बारे में भी हमने आपको बड़े विस्तार से जानकारी दी है। तो ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बता दिया है कि ये पूरा मुद्दा क्या है और अब इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।